Hello students, how are you all? Welcome to Upbright Minds. Students, our today's topic is tense, uh, जिसको हम हिंदी में काल भी बोलते हैं या फिर समय भी बोलते हैं। ओके, तो टेंस समझने से पहले हम लोग को एक चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट जो है वो समझनी है, वो है वर्ब। ओके, मेरे लास्ट वीडियोस में भी मैंने वर्ब के बारे में पूरा चैप्टर ही आपको समझा दिया था, तो एक बार फिर से रिकॉल करते हैं कि वर्ब होता क्या है। A verb is a word which indicates an action. एक जो वर्ब है यानी जो क्रिया है, एक वो शब्द है जो इंडिकेट करता है किसी एक्शन को, यानी कि एक्शन हुआ है, ओके, या फिर कोई काम हुआ है। Clear? So verb have different forms called tense. तो जो वर्ब है ना, उसी की ही अलग-अलग जो फॉर्म्स है उन्हें हम टेंस बोलते हैं। The tense of a verb indicates when the action happens. और जो टेंस है वर्ब का वही हमें इंडिकेट करता है या हमें बताता है कि कौन सा एक्शन कब हुआ। यानी कि जो वर्ब है वो ही हमें वर्ब की फॉर्म से हमें पता चलता है कि कौन सा काम किस समय पर हुआ है। Clear? The tense of a verb shows the time of an action. जो टेंस ऑफ वर्ब है वो शो करता है किस चीज को, कि एक्शन का एक्चुअल में टाइम क्या था। तो इस चीज से आपको अब ये क्लियर हो गया होगा कि टेंस एक्चुअल में किसको बोलते हैं। टेंस हम बोलते हैं समय को, और टेंस का हमें पता तब चलता है कि टेंस सिर्फ ये बताने के लिए है कि कौन सा काम कब हुआ है। तो आगे चलते हैं। There are three main tense. जो टेंस है वो मेन थ्री टाइप्स के हैं। कौन कौन से होते हैं वो आपने पहले पढ़ा भी होगा, because जो टेंस है वो बच्चों को फर्स्ट क्लास से ही, अ, सिखाने शुरू कर दिए जाते हैं। तो जो थ्री टाइप्स ऑफ टेंस हैं वो हैं प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस। तो चलिए इन सब के बारे में एक बार थॉरली पढ़ते हैं कि एक्चुअल में प्रेजेंट टेंस कहते किसको हैं। प्रेजेंट टेंस जो है वो हम वर्तमान काल को बोलते हैं। A verb that refers to the present time is said to be in the present tense. यानी एक जो वर्ब है जो कि प्रेजेंट टाइम में या प्रेजेंट टाइम के बारे में बता रही है, यानी को-, जो काम प्रेजेंट टेंस में हुआ है उसको प्रेजेंट टाइम में हुआ है, सॉरी, उसी को ही हम प्रेजेंट टेंस बोलते हैं। यानी वर्त-, वर्तमान काल में जो काम होता है या फिर जो क्रिया होती है उसे ही हम प्रेजेंट टेंस बोलते हैं। एग्जाम्पल है I eat, second example is he plays. Okay, so next tense is past tense. Past होता है भूतकाल, यानी जो बीत गया हो। ओके, A verb that refers to the past time, एक ऐसा वर्ब, ऐसी क्रिया जो हमें पास्ट टाइम के बारे में बताती है, उसे हम क्या बोलते हैं? Is said to be in the past tense. तो वो बोला जाएगा कि हाँ वो चीज़ पास्ट टेंस में हुई है। क्लियर? यानी अगर कोई काम बीते हुए समय में हुआ है तो हम उसको क्या बोलेंगे कि वो काम पास्ट टेंस, यानी उसको हम पास्ट टेंस बोलेंगे। तो इसके जो एग्जाम्पल है, आई एट यानी मैंने खाया, ही प्लेड वह खेला, यानी वो खेल चुका है। अगर प्रेजेंट टेंस में होता या प्रेजेंट टेंस में होता तो हम ये बोलते कि वो खेलता है या फिर वो खेल रहा है। ओके, then उस वो खेला यानी वो खेल चुका है इस time. Okay, now next tense is our future tense. तो फ्यूचर टेंस जो होता है वो है भविष्यत काल। ओके, जो हमारा फ्यूचर आने वाला समय। A verb that refers to the future time is said to be in the future tense. एक वर्ब जो हमें फ्यूचर टाइम के बारे में बताए, ठीक है, वो क्या होता है? फ्यूचर टेंस उसको बोलते हैं। I shall eat है first example. I shall eat का मतलब मैं खाऊंगा। He will play यानी वो खेलेगा, यानी वो फ्यूचर में खेलेगा। So students these three are means ये जो तीनों हैं ये हमारे टाइप्स ऑफ टेंस हैं। स्टूडेंट्स टेंस के बारे में तो हमने पढ़ ही लिया है कि टेंस जो हैं वो थ्री टाइप्स के होते हैं। तो आगे जो टेंस की फॉर्म्स हैं, ठीक है, वो कितने टाइप्स की होती हैं? वो होती हैं mainly four types of. Okay, so each tense has four forms. Her tense की अपनी चार फॉर्म्स होती हैं। पहली होती है सिंपल इंडेफिनिट, सेकंड होती है कंटिन्यूअस, थर्ड होती है perfect and fourth is perfect continuous. तो इसको इस तरीके से हम समझ सकते हैं कि जो हमारे हमने तीन टेंस जो हमने पढ़े हैं यानी प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर, इनकी आगे फोर फोर फॉर्म्स होती है, यानी फोर प्रेजेंट की फॉर्म्स है, फोर पास्ट की फॉर्म्स है एंड फोर ही फ्यूचर की फॉर्म्स है। ओके, तो स्टूडेंट्स जो आपको ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं समझाना चाह रही थी, होप कि आप अच्छे से इसको समझे। तो हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक दो और जो पॉइंट्स रह गए हैं इंपॉर्टेंट वो डिस्कस करेंगे और फिर हम अपने टेंस एक्चुअल में स्टार्ट करेंगे। Okay, thank you.